हेलो स्टूडेंट्स ट्वेल्थ के जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो भी स्टूडेंट्स हमारे MKS college महाकवि कालिदास सूर्यदेव कॉलेज जो है आपको त्रिमुहान चंदौना जिसका होम, जिसका डिस्ट्रिक्ट आपको दरभंगा पड़ रहा है, उस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आप बने रहें, ठीक है। सेशन 2024 होने वाला है। इस रिगार्डिंग एक नोटिस जो है आपको ऑफिशियल जारी हुई है MKS college के तरफ से। क्या है नोटिस, सारी जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। कब होगी एडमिशन, कब नहीं, इस सारी बातों को हम लोग बता दें। देखिए ऑफिशियल सूचना आई है, महाकवि कालिदास सूर्यदेव महाविद्यालय जो आपका कॉलेज है, जो कि एल एन एम यू से कॉन्स्टिट्यूट है, ठीक है, ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी से जुड़ा हुआ है। देखिए नामांकन सूचना, एडमिशन इंफॉर्मेशन, तो आप बारहवीं कक्षा इंटरमीडिएट सत्र जो 2023 से लेकर 25 तक चलेगी, जो न्यू सेशन 2024 में मानिए 2023 से 25 में नामांकन के लिए छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि उसका जो नामांकन है, ठीक है, उनका नामांकन तीस चार दो हज़ार चौबीस मतलब कि तीस अप्रैल से कल से दिनांक पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस तक स्वीकार किए जाएंगे, मतलब पंद्रह तारीख तक, पंद्रह मई तक आपको जो है एडमिशन लिया जाएगा, ठीक है। जिसका कुछ रिगार्डिंग जो है फ़ी स्ट्रक्चर दिए हुए हैं, उनको जानते हैं पहले। ये तो जान गए डेट कब से कब है, तो तीस तारीख से स्टार्ट होगी और पंद्रह मई तक जो है आपको लास्ट डेट यहाँ मेंशन किया गया है। उसके बाद आपका साइंस स्ट्रीम, आर्ट्स स्ट्रीम, वाणिज्य स्ट्रीम में क्या फ़ी लगेंगे उसको हम देख लेते हैं। देखिए प्रोसेसिंग फ़ी जो इंक्लूडेड किया गया है इस प्रकार से है। शुभ शुल्क सॉरी शुल्क सभी कोटि के छात्र छात्राओं के लिए। देखिए विज्ञान के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, साइंस स्टूडेंट जितने भी हैं जो साइंस लेना चाहते हैं बारहवीं में, वो तेरह सौ चालीस रुपये मतलब एक हज़ार तीन सौ चालीस रुपया प्लस एक सौ सत्तर रुपया C L C T C fee, ठीक है, T C C L C fee का आपको एक सौ सत्तर रुपया लगेगा। उसके बाद हमारे आर्ट्स के जो स्टूडेंट्स हैं ग्यारह सौ तिरपन मतलब एक हज़ार एक सौ तीन रुपया मनोविज्ञान विषय के विद्यार्थियों के लिए एक सौ पचहत्तर रुपया अतिरिक्त आपको सी एल सी के लिए लगेंगे, पाँच रुपया एक्स्ट्रा सी एल सी में बढ़ाया है और यहाँ दो हज़ार दो सौ के आसपास कुछ कम किया गया, ओके। तो यही फ़ी लगने वाला है। उसके बाद कॉमर्स के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनका भी ग्यारह सौ तिरपन लगेगा यहाँ पे शुल्क और एक सौ सत्तर रुपये यहाँ पे C L C T C लगेगा। और नोट में दे दिया गया है, ये पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ऑनलाइन नामांकन से पूर्व वांछित सभी कागजातों के साथ विश्वविद्यालय मतलब महाविद्यालय में पचहत्तर परसेंट आवेदन जो शपथ पत्र है उपस्थिति का सत्यापन नामांकन प्रभारी प्रधानाचार्य से कराना आवश्यक होगा। बिना नामांकन प्रभारी प्रधानाचार्य से स्वीकृति आदेश के छात्र ऑनलाइन नामांकन नहीं करवा पाएंगे। ऑनलाइन नामांकन के उपरांत अगले दिन संबंधित छात्र छात्राएँ आवश्यक कागजातों के साथ अपना नामांकन आवेदन संबंधित काउंटर पर जमा उसका पावती। देखिए जो भी ऑनलाइन करवाइएगा वो आपको अटैच करना होगा पचहत्तर परसेंट वाला एक इंफॉर्मेशन कि हम जो है क्लास में पचहत्तर परसेंट उपस्थिति बनाएंगे।
वो आपको एक ऐसा करके एप्लीकेशन आपको जब फॉर्म भराएगा उस समय आपको देना होगा अपलोड करने के लिए। उसके साथ पावती रसीद भी रखनी होगी। क्या लगेंगे आवश्यक डॉक्यूमेंट वो भी बता देते हैं। बारहवीं कक्षा में जो ऑनलाइन नामांकन किए थे उसकी पावती रसीद, जो स्पॉट एडमिशन करवाए थे वो, और पचहत्तर परसेंट उपस्थिति का आवेदन, एक शपथ पत्र के जैसे सादा पेज पे एप्लीकेशन पचहत्तर परसेंट उपस्थिति का, और एक ग्यारहवीं कक्षा का नामांकन रसीद और नामांकन का जो रसीद होगा ग्यारहवीं में जो वो, और परिचय पत्र, आइडेंटिटी कार्ड और आधार कार्ड, ये सब जो है आवश्यक डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं, ठीक है। और देखिए आज का उनतीस चार दो हज़ार चौबीस का आज का है, प्रभारी प्रधानाचार्य MKS महाविद्यालय चंदौन दरभंगा। I hope आपकी जो जो कुछ भी डाउट है वो क्लियर हुई हो और समझ में आया हो एडमिशन कैसे करना है, क्या फ़ी स्ट्रक्चर है, क्या प्रोसेसिंग फ़ी है, क्या नोट में दिया गया है, क्या आवश्यक डॉक्यूमेंट है, सारी जानकारी को मैंने इस वीडियो में साझा किया, बताया आपको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। अगर चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।